दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप फ्री फायर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप प्ले स्टोर पर जब जाते हैं तो यहाँ पर आप फ्री फायर टाइप करते हैं तो यहाँ पर आप इंस्टॉल वाले बटन पर यहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो आपका जो फ्री फायर है वो डाउनलोड नहीं होता। बार बार आपको यहाँ पर पेंडिंग का प्रॉब्लम नज़र आता है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले इसको कैंसिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैक आना है और आपका जो मोबाइल का सेटिंग है उसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो नेटवर्क है उसे पहले सबसे पहले आपका फोर जी पे होएगा, तो आपको थोड़ी देर के लिए यहाँ पर टू जी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप, आपको वापस से इसे फोर जी पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नीचे पर एक ऑप्शन मिलेगा ए पी एन का, तो आपको ए पी एन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको रीसेट ए पी एन, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे रीसेट डिफ़ॉल्ट, तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपका जो ए पी एन है वो रीसेट हो जाएगा। यहाँ पर आपको देख सकते हैं ए पी एन रीसेट कंप्लीट। उसके बाद आपको यहाँ पर बैक आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आपके ऐप मैनेजर पर जाना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके नाम मोबाइल में एप्लीकेशन मैनेजर से भी हो सकता है, ऐप मैनेजमेंट नाम से भी हो सकता है। तो यहाँ पर आपको ढूंढ लेना है कौन से नाम से है। तो यहाँ पर मेरे मोबाइल में एप्लीकेशन के नाम से है, तो उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऑल ऐप पर क्लिक करना है। यहाँ पर ऑल है ना, उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके मोबाइल में जितने भी एप्लीकेशन है वो सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर आपको प्ले स्टोर को फाइंड करना है, यानी कि प्ले स्टोर को ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर आपका प्ले स्टोर आ जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको स्टोरेज वाले बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर कैच, उसके बाद आपको यहाँ पर क्लियर डेटा पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर बैक आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा परमिशन का, तो आपको परमिशन पे सारी परमिशन उसे अलाउ कर देना है। यहाँ पर अगर आपकी डिसअलाउ है तो, तो सब सब की सभी परमिशन को आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैक आना है और यहाँ पर आपका जो प्ले स्टोर उसे आपको फर्स्ट स्टॉप कर देना है। तो यहाँ पर आप फर्स्ट स्टॉप कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पर बैक आना है।
उसके बाद आपको वापस से बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मोर सेटिंग में वापस जाएंगे तो यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपका जो डेट और टाइम है वो सही है या नहीं। तो यहाँ पर आपका डेट और टाइम सही नहीं है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर ऑटो वाले बटन पर क्लिक करके ऑन करके ऑफ करना है एक दो बार। उसके बाद आपको यहाँ पर बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको राइट साइड में प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है, आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, तो सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क प्रेफरेंस, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस। अगर यहाँ पर आपको वाईफाई पर है तो आपको यहाँ पर, अगर आपका यहाँ पर वाईफाई या किसी और पर है तो आपको यहाँ पर ऊपर ला देना है, ओवर एनी नेटवर्क पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर बैक आना है। उसके बाद अब अगर आपको आपका जो फ्री फायर है उसे आपको यहाँ पर वापस से सर्च करना है। तो यहाँ पर हमने फ्री फायर को सर्च किया यहाँ पर। उसके बाद आपको फिर से इंस्टॉल वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऊपर वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है। तो आपका जो फ्री फायर यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पेंडिंग दिखा रहा है वो अब डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो फ्री फायर यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।